एवं सम्मानित श्रोतागण, आप सभी को भी मेरी ओर से सुप्रभात, नमस्कार, प्रणाम एवं स्वागतम। BSc भाग तृतीय के समस्त विद्यार्थियों का आज के व्याख्यान प्रस्तुतिकरण में हार्दिक अभिनंदन। प्रिय विद्यार्थियों, आज जिस विषय पर हम अपना व्याख्यान प्रस्तुत करने जा रहे हैं उसका विषय है रैखिक एवं बैंड स्पेक्ट्रम की उत्पत्ति। ये विषय BSc भाग तृतीय के पेपर तृतीय के भौतिक रसायन से इकाई तृतीय से SPECTROSCOPY विषय से लिया गया है। आज के इस व्याख्यान, आज के इस व्याख्यान पर अपना व्याख्यान, आज के इस विषय पर अपना व्याख्यान प्रस्तुत करने से पहले हम विगत व्याख्यानों को संक्षिप्त में फिर से दोहरा देना चाहते हैं, जिसमें हमने स्पेक्ट्रम को सुपरिभाषित किया था कि जब सूरज के प्रकाश को या श्वेत प्रकाश को विवर्तन ग्रेटिंग अथवा प्रिज्म के माध्यम से गुजारा जाता है तो आप देखेंगे फोटोग्राफिक प्लेट पर विबग्योर के रूप में अलग अलग पट्टिकाओं के रूप में जो वर्ण विक्षेपण जो होता है, जो पट्टिकाएं प्राप्त होती है उसको स्पेक्ट्रम कहा जाता है। और अलग अलग जो संयुक्त रूप से बहुवचन जो स्पेक्ट्रम का जो होता है उसको स्पेक्ट्रा कहा जाता है। स्पेक्ट्रम को विगत व्याख्यानों में हमने यह भी प्रति, प्रतिपादित किया था, यह भी सुपरिभाषित किया था कि स्पेक्ट्रम प्रमुख रूप से दो प्रकार के होते हैं, उत्सर्जन स्पेक्ट्रम और that is of अवशोषण स्पेक्ट्रम। प्रिय विद्यार्थी, उत्सर्जन स्पेक्ट्रम में जो है उच्च ऊर्जा वाला पदार्थ प्रयोग में लिया जाता है। अवशोषण स्पेक्ट्रम में विगत व्याख्यानों में हमने ये अपने विचार प्रस्तुत किए थे कि अवशोषण स्पेक्ट्रम में कम ऊर्जा वाला जो पदार्थ काम में लिया जाता है। तत्पश्चात उच्च ऊर्जा, उच्च, उच्च ऊर्जा वाले पदार्थ को या निम्न, निम्न ऊर्जा वाले पदार्थ को अतिरिक्त ऊर्जा प्रदान की जाती है। संबंधित निर्गमित विकिरणों को फोटोग्राफिक प्लेट पर जो है आवश्यक स्पेक्ट्रम प्राप्त करते हैं। उसके पश्चात हमने सतत और असतत इनको आगे वर्गीकरण को हमने सुपरिभाषित किया था। सतत स्पेक्ट्रम वो स्पेक्ट्रम होता है जिसमें विभिन्न प्रकार के विबग्योर जो है आपस में विस्तृत होते हैं, मिश्रित होते हैं, अतिव्यापित होते हैं। और विगत व्याख्यानों में हमने यह भी प्रतिपादित किया था कि इनको सामान्य विधियों के द्वारा आसानी से पृथक्कृत नहीं कर सकते, इनको आसानी से पहचाना नहीं जा सकता। इसके ठीक विपरीत असतत स्पेक्ट्रम में हमने कक्षा कक्ष में ये व्याख्यान तथ्यों के साथ ये प्रस्तुत किया था कि असतत स्पेक्ट्रम जो होता है खंडों के रूप में, समूह के रूप में जो है उपस्थित होता है। इनको सामान्य विधियों के द्वारा आसानी से पृथक्कृत किया जा सकता है। आप देखेंगे कि इसमें जो है ये दो दो स्पेक्ट्रम के बीच में जो होता है एक अंतराल होता है और इस प्रकार असतत स्पेक्ट्रम प्राप्त होता है। इस प्रकार असतत स्पेक्ट्रम को फर्दर आगे जो हमने जो है रैखिक और आप देखेंगे यहाँ पर जो है बैंड स्पेक्ट्रम के रूप में जो है आगे वर्गीकृत किया था। आइए हम समझने की कोशिश करते हैं, समझने का प्रयास करते हैं कि रैखिक स्पेक्ट्रम क्या होता है, इसकी उत्पत्ति कैसे होती है। मैं सबसे पहले सभी विद्यार्थियों का इस ओर ध्यान आकर्षित करना चाहूँगा। रैखिक स्पेक्ट्रम है, जैसा कि नाम से विदित है प्रिय विद्यार्थियों, इसको जो है एटॉमिक जो है परमाणु स्पीसीज के द्वारा प्राप्त किया जाता है। परमाणु की स्पीसीज जो है गैसीय अवस्था में भी हो सकती है, परमाणु की स्पीसीज जो है आप देखें यहाँ पर जो है वाष्प की अवस्था में भी हो सकती है। अब देखिए यहाँ पर इनकी स्थिति कैसी होती है, आप देखेंगे उत्सर्जन जो स्पेक्ट्रम होता है, आप देखें काली सतह पर जो होती है ये चमकीली रेखाएं प्रेक्षित की जाती है। ठीक विपरीत आप देखेंगे रैखिक स्पेक्ट्रम को जो देखेंगे आप, जब अवशोषण स्पेक्ट्रम हम प्राप्त करेंगे, ऐसी स्थिति में आप देखेंगे चमकीली पट्टिकाओं पर ठीक इसका व्युत्क्रम, ठीक इसका विपरीत जो है काली पट्टिकाएं जो प्राप्त की जाती है, चमकीली सतह पर जो है काली पट्टिकाएं प्रेक्षित की जाती है, प्राप्त की जाती है, जबकि आप देखेंगे इसमें जो है काली सतह पर चमकीली रेखाएं प्राप्त की जाती है। अब बारी आती है हमारे पास है बैंड स्पेक्ट्रम की। प्रिय विद्यार्थियों, बैंड स्पेक्ट्रम का एक जो अन्य जो नाम होता है, वो अन्य जो नाम होता है वो जो है आणविक स्पेक्ट्रम भी होता है। जैसा कि नाम से विदित है कि बैंड स्पेक्ट्रम जो है अणुओं के द्वारा प्राप्त होगा। ये जो आणविक जो स्पीसीज है यहाँ पर मैंने जो है ये वर्णित कर, ये यहाँ पर जो है ये लिखा हुआ है। आणविक जो प्रजाति जो होती है, आणविक जो स्पीसीज होती है, ये आणविक स्पीसीज जो है द्रव और विलयन दोनों के रूप में उपस्थित हो सकती है। ठीक इसके विपरीत जो है रैखिक स्पेक्ट्रम जो है परमाणु के द्वारा दर्शाया जाएगा, परमाणु के द्वारा प्राप्त किया जाएगा, परमाणु स्पीसीज के द्वारा प्राप्त किया जाएगा। लेकिन आप देखेंगे परमाणु की स्पीसीज जो है जी प्लस वी अर्थात गैसीय और वाष्पीय प्रावस्था के रूप में उपस्थित होना आवश्यक है। जबकि यहाँ पर देखेंगे आप बैंड स्पेक्ट्रम में जो है आणविक स्पीसीज के द्वारा प्राप्त किया जाएगा और पट्टिका के रूप में प्राप्त किया जाएगा। यहाँ पर आणविक जो स्पीसीज होती है द्रव और आप देखेंगे यहाँ पर विलयन के द्वारा प्राप्त किया जाएगा। अगला वाला हमारा टॉपिक बहुत ही अति बहुत ही जो है आप देखेंगे रोचक और महत्वपूर्ण है और अति महत्वपूर्ण है। ये वाला है हमारे पास में रेकल और बैंड स्पेक्ट्रम के रूप में चयन नियम। पहली बात तो हम चयन नियम जो हमारे पास में जो जो पद है, ये विषय है, ये चयन नियम क्या होता है प्रिय विद्यार्थियों, SPECTROSCOPY में विभिन्न प्रकार के चुंबकीय क्षेत्रों में कौन सा चुंबकीय क्षेत्र कहाँ पर जो है प्रयोग में लिया जाएगा, उसके लिए इलेक्ट्रॉनों की संक्रमण की स्थिति क्या होगी, तरंग दैर्ध्य की, तरंग आवृत्ति की, तरंग संख्या की, उन सभी की स्थिति सामर्थ्य क्या होगी, इस हेतु इलेक्ट्रॉनों के संक्रमण हेतु प्रयुक्त जो नियम है वो हमारे पास में आप देखेंगे आपको चयन नियम कहलाता है। चयन नियम की दो प्रमुख शर्तें होती है। जब समान समान कक्ष में जब प्रयोग में लिए जाएंगे ऐसी स्थिति में देखेंगे आप ये वाली शर्त जो है प्रतिबंधित संक्रमण कहलाएगा। आप देखेंगे इलेक्ट्रॉन की ऐसी स्थिति में जो है गमन, कूच या गतिमान की जो स्थिति होगी वो नहीं होगी, और इसको जो है समान समान S S P P D D F F इसको जो है आप देखेंगे स्पेक्ट्रोस्कोप में प्रतिबंधित संक्रमण का नाम दिया गया। दूसरे हमारे पास में जो है विपरीत अपोजिट विपरीत प्रकृति के जो कक्षा के हमारे पास में एस से पी है, पी से डी है, एस से पी है, एस से डी है। आप देखेंगे विपरीत प्रकृति के हमारे पास में जो कक्षक है, इन कक्षकों को जो है अनुमत नाम दिया गया, अनुमत संक्रमण होगा। आइए विषय तब तक एक आने वाले समय में, आने वाले व्याख्यानों में एक नए विषय के साथ में, जिसमें जो ये शर्तें जो है प्रतिबंधित और अनुमत संक्रमण की इलेक्ट्रॉनिक जो शर्तें हैं, नए विषय के साथ में कक्षा कक्ष में हम अपना व्याख्यान प्रस्तुत करेंगे। फिर से आप सभी को नमस्कार, धन्यवाद, कोटि कोटि आभार।